खेल की दुनिया से अच्छी खबर जियाँ चौते क्रिकेट टेस्ट मैच में ऐस्टेलिया के खलाफ विराज कोहली ने शतक जड़ दिया है सैंचूरी पूरी कर ली है और यह ठाइस वाँ क्रिकेट टेस्ट शतक जड़ा है विराज कोहली विराज कोली के नाम एक और उपलब थी औस्टेलिया के खलाफ कोहली ने ठोक दिया है शतक सौरन पर नाबाद क्रीज पर मौजूद है और औस्टेलिया गेंद बाजों की बक्या उधरिने का काम कर रहे हैं इस वक्त विराज कोली और टीम इंडिया का स्कोर लगभग 400, 399 प उपलब दे चौथे टेस्ट मैच में एमदाबाद में विराज कोली के नाम एक और सेंचुरे और 28 शतक है टेस्ट क्रिकेट में विराज कोली के नाम टीम इंडिया बहतर बलेबाजी करते हुए रोई शर्मा इसके पहले 35 रोनों ने बनाया शुमन गिल ने भी 128 रोनों की शांदार पारी उन्होंने खेली थी अलाकि चेतेश्वर पुजारा ब्यालेसन पर आउट हुए विराज कोली अभी भी क्रीस पर नाबाद हैं 100 रन बनाकर जडेजा ने उनका वखुवी साथ दिया था उस वक्र 20 रन बनाये थे भरत में भी 24 रन का युगदान दिया था औ और अक्षर पटे 5 रन बनाकर नाबाद हैं विराज कोली के साथ और टीम इंडिया का इसी के साथ 400 रन भी पूरे उन्होंने कर लिये हैं तो ये एक अच्छी खबर 480 रन पहली पारी में और सेले टीम ने बनाया और 400 रन पर अभी टीम इंडिया खेल रही है और पांच बन